गाईज उम्मीद हैं आप सभी लोग अच्छे होंगे दो ऐसे स्मार्टफोन जिसकी आज कल काफी ज्यादा हईप क्रेट हुई हैं और सबसे ज्यादा लोग इन दोनों फोन के लिए एक्साइड़ हैं साधी साथ इन दोनों फॉन को लेकर सबसे ज़्यादा सवाल कॉमेंट सेक्शन में पूछे जाते हैं एक तो है OnePlus Nord 2 और दूसरा है Redmi K40 Gaming Edition ये फॉन इंडिया में Poco F3 GT के नाम से लॉंच होगा दोनों ही फॉन considering price point पर लॉंच होने के उमीद हैं बेफी कर रही है price और launch के बारे में मैं आपसे आगे बात करता हूँ तो मैंने सोचा इन दोनों फॉन को compare किया जाए pros और cons के साथ ताकि हमें एक better idea मिल सके कौन सा फॉन सबसे ज्यादा value for money smartphone है तो इसी बात पर थोड़ी सी उंगली उठा कर प्यार से वीडियो को like कर दीजिए और चैनल को bell icon के साथ subscribe भी कर लिजिए ताकि हमारे latest वीडियो की update आप तक पहुंच सके सबसे पहले एक चीज में आपको बता दूँ ये एक feature based comparison है मतलब आपको किस phone में ज्यादा feature देखने को मिलेंगे एंड कौन सा एक phone किस user को target करता है बाकि practical comparison आप देखना चाते हैं तो आप मुझे नीचे comment section में बता सकते हैं शुरुआत करते हैं build quality और design के साथ तो दोनों ही phone में build quality और design को लेकर काफी ज्यादा अंतर है and feeling काफी ज्यादा premium है ये phone को specially gamers को ध्यान में रखते हुए design किया गया है जिसके वाज़े से आपको extra buttons भी मिलते हैं ताकि आपका gaming experience अच्छा हो वहीं अगर हम बात करें OnePlus Nord 2 की तो ये phone के design काफी हर्तक OnePlus 9 series से inspire है phone के front side पर left side में selfie camera की placement की गई है और bezel के ओन अजर करोगे तो काफी narrow bezel है जो आप देख सकते हो phone के left side पर volume rocker button और right hand side पर power on off की और साधी साथ इस phone में alert slider भी देखने को मिल जाएगा जो OnePlus के phone को दूसरे Android phone से unique बनाता है इन शॉट ये button OnePlus की एक निशानी है जिसको काफी सारे लोग पसंद भी करते हैं इसके अलावा phone के rear side पर rectangular shape में module देखने को मिलेगा जिसके अंदर 3 cameras की placement की गई है और साथ में LED flash light की placement और OnePlus का logo भी है वहाँ पर जो आप देख सकते हैं phone के bottom side पर seat eye pod, speaker, grill और sim card tray की placement की गई है top side पर देखोगे तो वहाँ पर कुछ भी नहीं है इसके अलावा in display finger bin scanner की बात करें तो ये आपको OnePlus Nord 2 में देखने को मिलेगा जबके Poco F3 GT में side mounted finger bin scanner होगा दोनों ही phone में आप dual sim लगा सकते हैं memory card लगाने का option नहीं मिलेगा display के ओ नजर करें तो दोनों ही phone के display को लेकर आपको कोई भी problem नहीं होगी क्योंके दोनों ही phone में super amoled display offer की गई है which is a great thing Poco F3 GT में 6.67 inch की full HD plus display दी गई है center punch hole के साथ जबके OnePlus Nord 2 में 6.43 inch की full HD plus display दी गई है side punch hole के साथ overall जो main difference है वो है display size और refresh rate को लेकर OnePlus में 90 hertz का refresh rate है जबके Poco में 120 hertz का refresh rate है बाके display quality को लेकर दोनों ही phone से आपको कोई भी शिकायत नहीं होगी performance की बात करें तो दोनों ही phone में media tech diamond city 1200 5G chipset ओफर किया गया है जोके 6 nanometer architecture पर वेज हैं और काफी ज्यदा powerful processor है ये processor को आप Qualcomm Snapdragon 870 के साथ compare कर सकते हैं day to day usage, multimedia experience, high graphic वाली gaming तो ये सभी task आप दोनों ही phone के साथ अच्छी तरीके से perform कर पाऊगे आपको कोई भी lag और stutter देखने को नहीं मिलेगा इसके अलबाद दोनों ही phone out of the box Android 11 पर होंगे OnePlus में Oxygen OS का user interface और Poco में MIUI 12 का user interface होगा दोनों ही phone का जो storage का type है वो हैं UFS 3.1 bloatware और add देखने को नहीं मिलती जिन चीज़ों की जरुवत होती हैं वो ही option आपको देखने को मिलेंगे कोई भी falto के चीज़े देखने को नहीं मिलेगी यही एक सबसे बड़ा reason है जिसकी वज़े से लोग OnePlus के phone लेना पसंद करते हैं बैटरी और charging speed की बात करें तो दोनों ही phone में काफी ज़्यादा difference है OnePlus Note 2 में 4500 image की बैटरी दी गई है और साथ में 30W या तो 65W की fast charging होगी और मैं तो चाहता हूँ OnePlus को 65W की fast charging दे देनी चाहिए बागी दोस्तो चार्जिंग स्पीड को लेकर आपकी क्या राई है आप मुझे नीचे comment section में ज़रूर से बताना Poco F3 GT में 5006 image की बैटरी दी गई है और साथ में 67W की fast charging तो यहाँ पर Poco battery और charging speed इन दोनों चीज़ों में बाजी मार जाता है Camera section की ओर नज़र करें तो दोनों ही phone के rear side पर triple cameras का setup दे रखा है OnePlus Nord 2 में 50 megapixel का primary camera sensor, 8 megapixel का ultra wide angle lens और 2 megapixel का macro lens इसके लावा selfie camera 32 megapixel का जबके दूसरी और Poco F3 GT में 64 megapixel का primary camera sensor, 8 megapixel का ultra wide angle lens और 2 megapixel का macro lens इसके लावा selfie camera 16 megapixel का Camera quality को लेकर अभी कुछ भी कहना सही नहीं होगा जब तक दोनों ही phone हाथ में आ नहीं जाते Final verdict और price की बात करूं तो दोनों ही phone का starting variant यानि के 6 GB RAM और 128 GB internal storage जिसकी price 25 से 30,000 के बीच में होगी अगर आप एक compact और lightweight phone चाहिए इन display fingerprint scanner के साथ इसके लावा oxygen OS का user interface और OnePlus जैसे जानी मानी brand तो आप OnePlus Note 2 को consider कर सकते हैं लेकिन अगर आपको specially gaming के लिए कोई phone चाहिए 30,000 से नीचे की price range में तो POCO F3 GT phone का आप जरूर से वेट कर सकते हैं काफी ज्यादा interesting smartphone है specially gamers के लिए बागी दोस्तों आप बताईए नीचे comment section में आप इन दोनों phone में से किस phone के लिए सबसे ज़्यादा excited है और आपके point of view से इन दोनों phone की क्या price हो सकती है नीचे comment section में आपकी valuable feedback जरूर से बताईए मैं आपको मिलता हूँ next video में तब तक के लिए खयाल रखिए अपना और अपने चहने वालों का हुआ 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 है